आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न है, किस आयन की जल में चालकता सबसे अधिक होगी? ठीक है तो यहाँ पर जल में चालकता पूछा है। मैं बताने जा रहा हूँ, जल में चालकता, ऊष्मा की चालकता, विद्युत चालकता, कोई भी चालकता हो, ठीक है। और ये सारे हमारे क्षार धातु दिए गए विकल्प में। तो देखिए, चालकता के लिए हमें क्या चाहिए? स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन। जब स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक, आसानी से स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन मिलेंगे तभी उसमें चालकता आएगी, ठीक, समझ गए। तो आसानी से इलेक्ट्रॉन कौन निकालेगा भाई? जिसका आकार बड़ा होगा, आकार बड़ा होगा नाभिक से कम आकर्षण होगा। जब आकार बड़ा होगा तो नाभिक से कम आकर्षण होगा और आसानी से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन निकाल देगा, इलेक्ट्रॉन निकाल देगा। और इलेक्ट्रॉन आसानी से निकाल देगा तो चालकता क्या हो जाएगी, उसकी बढ़ जाएगी, जितने आसानी से वो इलेक्ट्रॉन निकाल देगा, यानी कि जितना ज्यादा वो धन विद्युतीय होगा, ठीक, यानी कि जितने आसानी से इलेक्ट्रॉन निकाल दे रहा है उतना अच्छा वो चालकता है, ठीक, जल में चाहे ऊष्मा में की चालकता चाहे विद्युत चालकता। तो हमें पता है ऊपर से नीचे यहाँ पर देखिए लिथियम जो है, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और सीजियम, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा क्या आता है, सबसे पहले हमारा लिथियम आता है, फिर हमारा सोडियम आता है, फिर हमारा पोटेशियम आता है, फिर रूबिडियम और फिर सीजियम आता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें पता है जब हम ऊपर से नीचे जाते हैं तो क्या होता है, जो आकार होता है, ठीक है, वो क्या होता है, बढ़ने लगता है, क्योंकि कोषों की संख्या बढ़ती है। तो सबसे ज़्यादा बड़ा आकार किसका होगा, सीजियम का होगा। सीजियम का आकार बड़ा है तो सीजियम में मतलब इलेक्ट्रॉन आसानी से निकलेगा। सबसे जल्दी इलेक्ट्रॉन को स्वतंत्र कौन करेगा, इलेक्ट्रॉन फ्री कौन करेगा, एक इलेक्ट्रॉन निकाल के अक्रिय गैस की संरचना प्राप्त सबसे जल्दी कौन करेगा, सीजियम करेगा, ठीक है। ये काम हमारा सीजियम कर लेगा सबसे आसानी से, ठीक है। सबसे आसानी से कौन करेगा, सीजियम, और आसानी से इलेक्ट्रॉन निकाल देगा, तो इसलिए इसकी चालकता सबसे अधिक होगी, सबसे ज्यादा होगी, क्योंकि आकार सबसे बड़ा है इसका, ठीक है। इसलिए सी एस प्लस जो है, जो हमारा आखिरी वाला विकल्प है, इसकी चालकता जल में क्या हो जाएगी, सबसे अधिक हो जाएगी, इसलिए डी विकल्प अपन का सही हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।